हाल ही में अहमदाबाद मुंबई bullet train project के लिए कुछ Tender निकले थे और वो काम ये था कि उसमें पेड़ों को काटा जाना था और तकरीबन 2200 से ज़्यादा पेड़ थे जिनके लिए टेंडरिंग प्रोसेस शुरू किया गया था। यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि किस तरीके से वो Tender निकले थे। लेकिन जब इस बारे में हम कह सकते हैं national high speed rail corporation से पूछा गया कि ये पेड़ क्यों काटे जा रहे हैं और किस वजह से काटे जा रहे हैं, तो उन्होंने कहा आप वेट करिए और उसके बाद हम जवाब देंगे। और उनका जो जवाब आया, जो पेड़ काटे जा रहे हैं वो बड़ोदरा एक के कुछ गांवों के पेड़ हैं, तो यहाँ पर मैं जो उन्होंने जवाब दिया उस जवाब का मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि क्या कहा गया। As discussed yesterday our reply is as follows. The one major aspect MAHSR project is significantly focusing on is that of keeping an eco-friendly approach towards one of its main stakeholders, the environment. तो environment को जो है मेन फोकस है हमारा, ये इनका कहना है। और जो जिस तरीके से global warming, climate change और ये सारी चीज़ें बढ़ रही हैं, तो उसके उस, उन सब चीज़ों का ध्यान हम रख रहे हैं। और therefore every measure is being taken in the process of protect the environment and make this project an environmentally feasible one. यानी इनका कहना है कि जो आपने सवाल उठाया है उसके एवज में ये बताना चाह रहे हैं कि हमने वो सारा काम इसलिए किया है क्योंकि हमको environment फ्रेंडली हमारा पूरा प्रोजेक्ट है और जो भी पेड़ काटे जाएंगे या जो जिनको भी काटा जाना है उनके लिए उन्होंने इन्फॉर्मेशन दी है कि जहाँ पर भी हम पेड़ काटेंगे उसके लिए पैसा इकट्ठा किया गया है कि साथ ही साथ वृक्षारोपण भी किया जाएगा। तो वृक्षारोपण कहाँ कहाँ किया जाएगा? 250 हेक्टेयर जो है ये हम Maharashtra में और साथ ही साथ 13 हेक्टेयर Gujarat में वृक्षारोपण किया जाएगा। और इसके लिए plantation के लिए Forest department को पैसा दे दिया गया है और जो स्थानीय नगर निकाय हैं उनको भी पैसा दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें कही गई हैं और जितने भी पेड़ काटे जाएंगे उनके 5 गुना पेड़ लगाए जाएंगे। और इसके अलावा क्या है कि NHSRCL will also be planting trees along the MAHSR corridor involving local communities, employees and other stakeholders. तो ये सारी चीज़ें जो है उनका कहना है कि और भी जो stakeholders हैं उनकी सहायता से plantation होगा और साथ ही साथ पेड़ को एक जगह से दूसरी जगह उखाड़ कर ले जाने की जो तकनीक है उसको अलग-अलग construction sites पर इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ये जवाब आया था जो हम कह सकते हैं कि high speed rail railway corporation की तरफ से। और जो हमने सवाल उठाए थे उन सवाल के जवाब में हम कह सकते हैं ये जवाब दिया गया है। और यहाँ पर एक और ख़ास चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि किस तरीके से News Station का असर हुआ है, वो आप देख सकते हैं। ये Tender जो है cancel कर दिए गए हैं। अभी फ़िलहाल जिन टेंडर्स की हम बात कर रहे थे उन टेंडर्स को आ, हम कह सकते हैं bullet train project ने cancel कर दिया है। और ये कई Tender हैं जिसमें अलग-अलग गांवों में पेड़ काटे जाने थे।
तो इसके बारे में ये कहा जा रहा है कि मॉडिफाइड Tender जो है जल्द ही अपलोड किए जाएंगे। ये देखिए, तो इस तरीके के कई टेंडर्स को cancel कर दिया गया है। और ये News Station का असर है जब हमने सवाल पूछा। आइए हम आपको दिखाते हैं कि आखिरकार जिन टेंडर्स की हम बात कर रहे थे वो टेंडर्स कौन थे और उसमें क्या-क्या था। देखिए ये रिपोर्ट। मुंबई से अहमदाबाद के बीच में जो bullet train प्रोजेक्ट है उस पर काम चल रहा है और तमाम लोगों को ये जानने में दिलचस्पी है कि आखिरकार कोरोना वायरस के चलते इस पर कोई असर पड़ने जा रहा है या नहीं पड़ने जा रहा है। तो मैं आपको बता दूं कि कोरोना वायरस के चलते जिस तरीके से दुनिया भर में उथल-पुथल मची हुई है, चाहे वो चीन हो या जापान हो, कोई भी देश हम कह सकते हैं इससे प्रभावित हुए बगैर नहीं है। अगर India की बात करते हैं तो इस समय यहाँ पर तमाम केसेस सामने आ रहे हैं और इसकी चलते एक लंबे समय से लॉकडाउन चल रहा है। तो कहीं ना कहीं जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े हुए बड़े प्रोजेक्ट हैं, अगर उनकी हम बात करते हैं तो वहाँ पर निश्चित तौर पर इसका असर पड़ेगा। एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर हम bullet train प्रोजेक्ट की बात करें तो तमाम चीज़ें हैं, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कोरोना वायरस के चलते इन्होंने कई चीज़ों में मदद करने की घोषणा भी की है। ये देखिए, ये इनकी वेबसाइट पर ये सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं। लेकिन एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक जो बड़ा-बड़ा दावा किया गया हमेशा कि पर्यावरण की रक्षा के लिए ये सारी चीज़ें हो रही हैं और कहीं ना कहीं जो पेड़ इस रास्ते में पड़ेंगे उसको bullet train प्रोजेक्ट के तहत हटाया जाएगा, उसको काटा नहीं जाएगा। तो ये दावा जो है कहीं ना कहीं गलत साबित होता हुआ, क्योंकि यहाँ पर जो Tender निकाले गए हैं, अगर हम Tender की बात करें तो ये देखिए, auction for cutting and disposal of standing trees in Raika villages of Vadodara. Vadodara district में जो तमाम गांव पड़ रहे हैं अलाइनमेंट के आसपास, वहां पर उसके लिए Tender निकाला गया है, यानी जो पेड़ खड़े हुए हैं उनको काटने की बात की जा रही है। और यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि किस तरीके से Tree कटिंग की जाएगी। ये देखिए, ये निकला हुआ है कि किस तरीके से यहाँ पर बात की जा रही है। रायका विलेज में दो दो सौ छप्पन, दो सौ छाछठ जो है पेड़ों को काटा जाएगा और ये काटा जाएगा और उसके लिए Tender निकाले गए हैं। जब पूरा देश कोरोना वायरस संक्रमण से जूझ रहा है, लड़ रहा है, तो यहाँ टेंडरिंग देखिए किस चीज़ की निकल रही है। यहाँ निकाला जा रहा है कि काटे जाएंगे पेड़, जबकि पहले दावा किया गया था कि ये पेड़ नहीं काटे जाएंगे, इनको हटाया जाएगा। ये देखिए, एक दूसरा हम आपको Tender दिखा रहे हैं, यहाँ 504 पेड़ों को काटे जाने की बात कही जा रही है वडोदरा में। ये जो गांव है, अगर हम उसके पास की बात करें, ये देखिए साफ-साफ लिखा हुआ है 504 पेड़ों को काटा जाएगा। और इसी तरीके से हम कह सकते हैं और गांवों की भी बात कर लेते हैं। यहाँ दो पेड़ों को काटे जाने के लिए Tender निकाला गया है। ये Tender अभी भी हम कह सकते हैं कि जो bullet train प्रोजेक्ट की वेबसाइट है उस पर मौजूद है। और यहाँ पर एक और, यहीं पर मामला ख़त्म नहीं हुआ। ये देखिए 231 और पेड़ों को काटे जाने की बात यहाँ पर कही जा रही है। तो जो खड़े पेड़ हैं, हरे भरे पेड़ हैं, पूरी दुनिया हम कह सकते हैं ग्रीन के लिए लड़ रही है कि कहीं ना कहीं जो संकट है दुनिया के ऊपर वो इसी वजह से है क्योंकि हमने छेड़छाड़ की है। और यहाँ देखिए, ये bullet train प्रोजेक्ट के तहत पेड़ों को काटे जाने के लिए Tender निकाला जा रहा है। ये देखिए 320 पेड़, ये गांव भी का नाम दिया हुआ है, दशरथ गांव है ये वडोदरा के में, और ये पेड़ों को काटने का Tender निकाला गया है। ये देखिए 75 पेड़ यहाँ काटे जाएंगे और इनको काट के जलाने की लकड़ी अलग करनी है और साथ ही साथ जो हम कह सकते हैं इमरती लकड़ी है उसको अलग करना है। ये देखिए, इसके लिए ऑक्शन किया जा रहा है। नवासी पेड़ काटे जाएंगे, यानी हरे भरे पेड़ों को काटे जाने की बात यहाँ पर की जा रही है। और ये मैं एक और कुछ जो, जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है उसको जो निकाला गया है उसमें से एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि किस तरीके से ये जो कहा जा रहा है यहाँ पर, ये देखिए, ये निकाला गया है नंबर ऑफ trees 504 है, एक जो Tender है हम उसकी बात कर रहे हैं यहाँ पर। और बिल्डिंग वुड यानी जो इमरती लकड़ी है, यानी पेड़ों को काटा जाएगा, उखाड़ा जाएगा, उसके बाद उनके छोटे-छोटे टुकड़े किए जाएंगे, यानी जिंदा पेड़ों को, यानी पेड़ों में ज़िंदगी है ये हम कहते हैं, और पेड़ हमें ज़िंदगी देते हैं, और उसको यहाँ पर काटे जाने की बात कही जा रही है। और पूरी दुनिया इस समय ग्रीनरी के लिए लड़ रही है। कहीं ना कहीं ये कहा जा रहा है कि पेड़ों को काटा जाना सही नहीं है, और वहाँ पर इस तरीके के Tender निकाले जा रहे हैं। ये देखिए, ये वाकई दुखद है, क्योंकि जिस तरीके से बड़े-बड़े दावे किए गए कि पेड़ों को हटाया जाएगा और पेड़ों को एक जगह से दूसरी जगह लाया जाएगा, ये देखिए, ये दावा कहीं ना कहीं झूठा साबित होता है, क्योंकि जिस तरीके की टेंडरिंग की गई है और ये जो पूरा देश इस समय कोरोना वायरस संक्रमण से जूझ रहा है और यहाँ पर दूसरा ही खेल शुरू हो गया है। ये देखिए, तो ये वाकई चिंता की बात है। National high speed rail corporation limited जो कर रहा है वो अच्छी बात नहीं है। और यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि जिस तरीके की चीज़ें कही जा रही थी, जैसे यहाँ पर ये मैं एक आपको वीडियो भी दिखाना चाहता हूँ कि पहले जो दावा किया जाता था यहाँ पर कि किस तरीके से bullet train प्रोजेक्ट में पेड़ों को बचाया जाएगा, उसका एक वीडियो इस जगह पर हम जो पत्रकार हैं उनको बुलाकर दिखाया गया कि किस तरीके से पेड़ों को हटाया जाएगा। ये देखिए, हटाने का तरीका बताया गया कि ऐसे हम इन्हें हटाएंगे, लेकिन असलियत में कुछ और ही हो रहा है। असलियत में यहाँ पर आप कह सकते हैं कि पेड़ों को काटा जाएगा। ये तो सिर्फ दिखाने के दांत हैं, यहाँ पर ये सिर्फ दिखाने के दांत हैं, यानी ये सिर्फ पत्रकारों को दिखाया गया कि ऐसे करेंगे, लेकिन ऐसे कौन करेगा, क्यों करें हम, क्योंकि पेड़ों को हम फालतू समझते हैं, हम समझते हैं कि ठीक है, इसके पेड़ों को काटने से ही विकास है। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं ये सिर्फ दिखाने के लिए bullet train प्रोजेक्ट के लोग ऐसा कर रहे हैं, ये हम कह सकते हैं, लेकिन असलियत में उनका काम कुछ और है। अब वो पेड़ों को काटने की बात कर रहे हैं, पूरा ऑक्शन निकाल दिया है, Tender निकाल दिए हैं। ये देखिए, ये सिर्फ दिखाने के दांत हैं। यहाँ पर मैं आपको सिर्फ दिखा रहा हूँ कि अगर इन पेड़ों को काटा ना जाए, इनको हटाने की प्रक्रिया की जाए तो बहुत मुश्किल नहीं है, क्योंकि पेड़ों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाकर आप आसानी से लगा सकते हैं। बड़े-बड़े पेड़ों को हटाया जा सकता है, यानी उनको काटने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर आप देखिए क्या स्थिति है, यानी अलाइनमेंट के आसपास की जो पेड़ हैं उनको काटे जाने की बात कही जा रही है। तो कहीं ना कहीं वाकई चिंता की बात है। और ये जो पेड़ काटे जाएंगे इनमें से हम कह सकते हैं तमाम पेड़ ऐसे हो सकते हैं जिनको हटाया जा सकता है, उन जगह से एक जगह से दूसरी जगह आप जाकर लगा सकते हो। तो निश्चित तौर पर हम कह सकते हैं कि bullet train प्रोजेक्ट की जो कंपनी है उसको ये सोचना चाहिए कि इस तरीके की जो पेड़ हैं उनको बनने में बहुत टाइम लगता है और उनको काटना बड़ा आसान है। आप जब इनको काट देते हो तो इनसे होने वाला नुकसान, जो हमारे लोग हैं, जो यहाँ पर लोग रह रहे हैं, कहीं, कहीं ना कहीं हमारे ऊपर उसका असर पड़ता है। और निश्चित तौर पर अगर आप हरे भरे पेड़ काटोगे तो उसका असर निश्चित तौर पर आप पर पड़ेगा।